वीरो में आज मेरी फ्रेंड मेरी ग्रोज़ेस्ट फ्रेंड मेरी पैमिली sister के लिए बना एक वने भणनाकर के लिए त Powers खुडों के और मेरी करूंव कॉलूंग उसे क्ई घूसी लेफ्वत की अब भी तो बस इसने स्टार्ट किया था कि अपनी तरी किसे वो जिंदेगी जीएगी इंडिपेंडेंडेंटली, किसी के ट्रैक में नहीं आएगी खुद को संभालेगी, खुद को स्ट्रॉंग करेगी और सी और परसली फिल कि भगवान शाहिद खुद उसकी सफरिंग देख नहीं पाए अंकल उसकी सफरिंग देख नहीं पाए इतने सालों में, पछले 9-10 सालों में आज से तक मैंने कभी नहीं देखा कि दिव्या ने किसी के लिए कुछ गलत किया किसी के साथ गलत किया या किसी को दुख भी पहुचाया है, बस लोगों ने से उसको ही दुख पहुचाया है, उसी का ही स्थेमाल के आया है, especially the relationships. यह हर एक लड़की गलती करती है, एक relationship से गंदे से धोका खाने के बाद, कहीं से भी थोड़ा भी कोई सहरा दे देता है, वो लड़की बिना सोचे समझे, उसे अपना सहरा मान लेती है, बिना उसका background जाने, बिना कुछ जाने, और दिव्या तो मासूम थी, एक तरम भूली थी, उस पागल को तो मैं समझाते थी, बतलब अगर मैं उससे समझाती होंगी, तो आप समझ सकते हों कि वो किस तरीकी की थी, मैं खूज इतनी emotional हूँ, तो वो मेरा, मेरा हजार होना थी, आज ये वीडियो में बना रही हूँ, बहुत जरूरी है, ये बनाना, इस्पेशली उस इंसान के लिए, जिसके वज़े से मेरी दिव्या ने इतना सफर किया, I know कि आज दिव्या के साथ जो भी हूँ आज दिव्या हमारे बीच में नहीं है, it is because of COVID, बड़ जो mental stress, जो physical abuse उसके साथ हुआ है, कोई भी इंसान अगर उस face से गुज़रता, तो चोटी सी चोटी सी एक बिमारी से भी लड़ने की उस इंसान के पास ताकत नहीं होती है, तो फिल भी COVID था, बहुत ही शराफ़त से, बहुत ही शान्ती से मैं आप सब को ये चीज़ बता रही हूँ, and especially to you, गगन गबरू, उस दिन तुने क्या पोस्ट किया था, कि उसकी माँ और भाई तेरे रिलेशन्शिप्स के अगेंस्ट थे, और वो नहीं चाहते थे तेरी शादी होए, और तेरे नाम पे वो पब्लिसिटी ले रहे, तेरी उकाद क्या है, क्या उकाद है तेरी, तु कौन है, तु यहाँ पे जो चार-पांच जो गिने चुने आर्टिस्ट को भी जानता है ना, वो दिव्या के बदौलत, भीग मांगे तु हिमाचल से दिव्या के साथ यहाँ रहने आया था, और जो तेरे अगेंस्ट में, सिफ उसकी फामिली नहीं, मैं भी खड़ी थी, इसलिए वो चार साल मेरी दिव्या से बात नहीं हुई थी, यूगि मुझे पता था कि तु ऐसा ही निकलेगा, पर दिव्या तेरे प्यार में इतनी अंधी हो गई थी, इतनी अंधी हो गई थी, इतना फसा लिया था कि उसको आगे पीछे कुछ दिख नहीं रहा था, इसलिए उन्हा अपनी माबाप की सुनी, ना भाई की सुनी, ना मेरी सुनी, ना बाकी दोस्तों को सुनी, और जिसके वज़े से आज वो हमारे बीच में नहीं है, समझा, तू पबलिसिटी देगा, तुझे मैं पबलिसिटी दे रही हूँ, अब तू ले पबलिसिटी मेरे से, तुझे मैंने कहा था ना, तेरा काला चित्ता खोल के रख दूँगी में, और अब देख, ये शुरुवात है, तुझे मैंने उपर से नीचे तक एक्सपोज नहीं किया ना, तो फिर तू बता मुझे, तो तेरे अगेंस्ट जो हम लोग खड़े थे, वो इसके लिए गगन गब्रू, क्योंकि तू मॉलेस्टेशन एक केस में, शिमला में तेरे उपर केस चल रहा था, और जिसकी सजा छे महीने जेल में रहेके, तो लास्ट एर भुगत के आया है, वो भी बेल पे, और अभी कभी भी तू अंदर फिर से जा सकता है, और अभी तू जाएगा ही, क्योंकि तूने जो मारपीट की है दिव्या के साथ, इतने सालों तक, तूने जो टॉर्चर किया है, मेंटल टॉर्चर, जिसके वज़े से वो इतनी स्ट्रेस में आ गई, इतनी दिमार पढ़ गई, उसको डाइबिटीस हो गया, हर एक चीज तेरे वज़े से हुआ है, जो तूने उसको टॉर्चर किया है, तुझे क्या लगा, कि दिव्या चली गई, तो तू अभी है, और कल बिव्या के जगर पे तुम लोग हो जाओ, तो अपने आपको बचा लो और इसको उपर एक एंसी करके डाल दो, क्योंकि यह ऐसा ही है, और पता नहीं अगर इसको अगर हमने अभी नहीं रोका, और आगे जाके किस-किस लड़कियों की जिंदेगी यह बरबाद क कीजिए, हिमाचल, शिमला, पुली स्टेशन में, जहां से भी यह है, वहां का पुली स्टेशन, वहां के जेल का पता कीजिए, इसका अच्छे से, इनफार इसका ओशिवारा पुली स्टेशन में भी दिव्या ने एंसी करवा के रखा है, करवा चॉप के दिन यह आया था, उस दिन भी मार्पिट करके गया है उसके साथ और एक तो शादी के बाद से ही वो दिव्या को रोज मार रहा है उसकी जुल्री भी चुरा के ले गया है हर एक चीज इस आदमी ने जो दिव्या के साथ किया है विप प्रूफ मैं आप सब के सामने एक एक करके मैं एक्सपोस करूंगी बट उससे पहले तू सुन ले कगंगब्रू तेरी जिन्देगी अब जेल में ही सड़ेगी ये तू आज समझ ले तुन्हें जो गिया है ना दिव्या के साथ उसका हिसाब तो भगवान ही तेरा आप क इसलिए वो आज हमें छोड़के चली गई है पर तूने दिव्या को हम से छीना है ना तू देख जिन्देगी भर तू और तेरी माँ जेल में ही सड़ेंगे तू देख गदन गबरू तू देख लीगल कांसिलिंग करेगा तू क्या लीगल कांसिलिंग करेगा तू अपने